देखिए <clears throat> क्या है, motion of a car on a circular banked road. Banked road मतलब रोड के ऊपर बैंक खोल, खोल दो। देखिए <clears throat> हम लेवल रोड पे चले, सर्कुलर रोड पे चले, तो हमने क्या देखा कि सर्कुलर रोड पे अगर हम चले और लेवल रोड है, लेवल मतलब बिल्कुल सपाट ऐसे फ्लैट ऐसे ऐसे रोड ऐसे मुड़ गई है, तो वहाँ पर हमारी जो स्पीड थी वो कितनी थी, less or equal to mu S R G, यही थी ना। Mu S coefficient of friction है जो कि फिक्स होता है, R radius of the path है वो भी फिक्स होता है, और जी आप जानते हो तो 9.8 फिक्स है। तो ये वैल्यू फिक्स हो गई ना। माने ये कैलकुलेट करके 50 आ गई, तो हम अपनी स्पीड को 50 से ज़्यादा नहीं कर सकते हैं सेफ ड्राइविंग के लिए, लेकिन हम तो 100 चलाना चाहते हैं, तो अब उसके लिए हम क्या करें। तो हमने क्या किया, हाईवेज पे या बड़े-बड़े एक्सप्रेस वे पे हमने क्या किया कि रोड को थोड़ा बाहर की तरफ झुका दिया, ऐसे टिल्ट कर दिया। बैंक में होता है ये, बाहर से थोड़ा सा झुका दिया। अब रोड पे मुड़ेगी गाड़ी तो ऐसे थोड़ा सा झुकती चली जाएगी, ऐसे थोड़ा सा झुकती हुई चली जाएगी, ठीक है। उसे फ़ायदा क्या होगा, वो फ़ायदा हम बता रहे हैं आपको। तो इसका डायग्राम कैसे बनेगा ज़रा समझिएगा। डायग्राम बनाने का तरीका ये होता है कि ये आपका है, ये है आपका रोड, हम्म, और बाहर का ये रोड की है चौड़ाई, है ना, और बाहर का पोर्शन कैसे उठाएं, ये, ये लेवल रोड है, ऐसे उठा दें, नहीं समझे, तो ऐसे उठाएंगे तो रोड अब, अब ये वाली रोड हो गई ना आपकी, और गाड़ी से चलेगी, तो हम इस रोड को ऐसे उठा दें, ये रोड पे ऐसे, ठीक है, इस पर गाड़ी चलेगी। अब आपकी गाड़ी यहाँ पर रखी हुई है, समझ डायग्राम समझ में आया? हम्म, ये गाड़ी रखी हुई है। अब इस डायग्राम को थोड़ा सा बड़ा बनाना पड़ेगा, इसलिए थोड़ा सा हम रोड को चौड़ी करते हैं। ये तो गली की रोड ऐसे लग रही है। अब इसको बैंकिंग करने से फ़ायदा क्या हुआ ये हम समझाएंगे। देखिए ये आपकी रोड है जो कि सर्कुलर ट्रैक है, और इसमें हमने बाहर का पोर्शन, ऐसे रोड थी सीधे, और हमने आए बाहर का ऐसे उठा दिया है, तो यानी कि ये जो ये वाली रोड है ना, ये, ये था नॉर्मल, ये ऐसे हो गया है, ठीक है। और यहाँ पर सेंटर है, यहाँ पर इसका ये जो सर्कुलर ट्रैक है, ठीक। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स तो आपके ऊपर कार्य ही कर रहा है, जो कि बाहर की ओर काम कर रहा है, और उससे बचा कौन रहा है, फ्रिक्शनल फोर्स, ठीक है। अब सावधान, ये आपकी गाड़ी है, ये गाड़ी आपकी है, तो पहले तो को-, हमने इसको कितने एंगल से घुमा दिया है, थीटा एंगल से घुमा दिया है। तो इस गाड़ी पर कौन-कौन से फोर्स लगेंगे, एक तो गा-, डायग्राम को ध्यान से समझिएगा। देखो रोड के बिल्कुल नॉर्मल, रोड के बिल्कुल नॉर्मल यानी 90 डिग्री पे ऐसे ये काम करेगा नॉर्मल रिएक्शन फोर्स, तो ये रोड है ना आपकी, ये रोड ऐसे थी और ऐसे झुक गई, तो अगर, अगर आप रोड पे चल रहे हो गाड़ी तो रोड के परपेंडिकुलर रिएक्शन फोर्स लगता है ना, तो अगर रोड घूम गई ऐसे तो परपेंडिकुलर भी घूम जाएगा, क्योंकि रोड के परपेंडिकुलर होगा ना। और ये आपकी गाड़ी का वेट काम कर रहा है नीचे की तरफ, ठीक है। ये एंगल कितना होगा, ये एंगल कितना होगा बताया जा चुका है इसके पहले, ये एंगल होगा थीटा, ठीक है। अब जरा देखिए ध्यान से, हमने इस एमजी को बिल्कुल सीधे कर दिया, कोई दिक्कत, ऊपर बढ़ा दिया, तो ये एंगल कितना होगा, ये भी थीटा होगा ना, एमजी वर्टिकली डाउनवर्ड है, तो एन का नॉर्मल रिएक्शन का थीटा से लगा हुआ कंपोनेंट क्या होगा, एन कॉस थीटा, यानी एन कॉस थीटा किसको बैलेंस कर रहा है, वेट को बैलेंस कर रहा है, यानी एन कॉस थीटा किसके इक्वल होगा, एमजी के। देखो ये ऐसे वर्टिकल है ना, और इसके हॉरिजॉन्टल ऐसे दिखाया, ये हॉरिजॉन्टल, तो ये कितना होगा, एन साइन थीटा। इसकी डायरेक्शन किधर की ओर है, सेंटर की तरफ, यानी ये कौन सा फोर्स आपको प्रोवाइड कर रहा है, ये फ्रिक्शन दिख रहा तुमको, ये इसकी डायरेक्शन सेंटर तरफ है, और कोई अगर कार सर्कुलर पाथ में चलती है तो सेंटर की तरफ जो काम करता है वो कौन सा फोर्स होता है, सेंट्रीपिटल फोर्स काम करता है ना। यानी ये वाला जो नॉर्मल रिएक्शन है वो कौन सा फोर्स प्रोवाइड कर रहा था, सेंट्रीपिटल फोर्स, यानी N sine theta is equal to क्या प्रोवाइड कर रहा है, M V square upon R. समझ में आई बात नहीं आई?
सेंट्रीफ्यूगल है।
इससे सेंट्रीफ्यूगल से क्या मतलब है, नहीं आप ना रखते उसको।
नहीं आपने वो रखा ना एन साइन थीटा इक्वल।
कार जब टर्न कर रही थी तो सेंट्रीफ्यूगल काम कर रहा था ना, ये वाला फोर्स किधर की ओर काम कर रहा है, ये अपने आप काम कर रहा है ना, ये आपके कार के टर्न की वजह से नहीं कर रहा है, रोड झुकी होने की वजह से अंदर की ओर काम कर रहा है। यानी ये आपको बाहर की ओर धक्का मार रहा है या अंदर की ओर धक्का मार रहा है, ये अपने आप मार रहा है ना अंदर को धक्का, तो ये आपको क्या प्रोवाइड कर रहा है, सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है ना। तो एन साइन थीटा आपके ऊपर M V square upon R लग रहा है नहीं लग रहा है, ठीक है। अब जरा देखिएगा, आपको बाहर की तरफ कौन ले जा रहा था, सेंट्रीफ्यूगल का ले जा रहा था ना, सेंट्रीफ्यूगल ले जा रहा था ना। इस, इसको बचाने के लिए कौन सा फोर्स लग रहा था आपके ऊपर, फ्रिक्शनल फोर्स। इसके पहले लग रहा था ना फ्रिक्शनल फोर्स, तो फ्रिक्शनल फोर्स किधर काम कर रहा था, अंदर की तरफ। वो किसको बैलेंस कर रहा था, सेंट्रीफ्यूगल को, यानी आप सेंट्रीफ्यूगल को बैलेंस कर रहा था। अब क्या हुआ कि आपके सपोर्ट में एक नया फोर्स इंट्रोड्यूस हो गया, एन साइन थीटा। अब कार को अंदर की ओर खींचने के लिए कितने फोर्स काम कर रहे हैं, दो। नंबर एक N sine theta because of this normal reaction, और नंबर टू फ्रिक्शन। इसके पहले क्या काम कर रहा था लेवल रोड पे? फ्रिक्शन। तो आपको ये फोर्स एक्स्ट्रा मिल गया, ठीक। अब आप अपनी गाड़ी को धुआंधार चलाइए, क्योंकि अभी तक रफ्तार आपकी क्या थी? चालीस की, चालीस की। क्यों? क्योंकि जो आपका फ्रिक्शनल फोर्स था एफ एस, इसके पहले वाले टॉपिक में जो बताया गया था लेवल रोड पे, जो एफ एस था वो किस, किसके इक्वल था? Mu S into M G, ये था ना। तो आपका जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स था वो इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए था लेवल रोड पे। अब उन्होंने कहा देखिए, अब आपने जब रोड को उठा दिया तो क्या होगा कि ये एन साइन थीटा आपको एक्स्ट्रा अपने आप मिल जाएगा, और अपने आप मिलेगा तो सेंटर की तरफ आपको धक्का मारेगा, ठीक है। अब कितने एंगल से उठाया, अब इसको कैलकुलेट कर लो, दोनों को डिवाइड कर दो, डिवाइडिंग इक्वेशन वन एंड टू, तो आएगा N sine theta upon N cos theta is equal to M V square upon R. मतलब जो सेंट्रीफ्यूगल और ये बैलेंस कर रहा था वो तो लग ही रहा है, उसके बारे में हम यहाँ बात नहीं कर रहे हैं। हम बात कर रहे हैं कि इस रोड को टिल्ट करने से, मुड़ने से, बैंकिंग करने से क्या फर्क पड़ा। तो एन एन कट गया, tan theta is equal to क्या हो गया, ये क्या है upon M G, M M cut गया, तो tan theta V square upon R G, तो थीटा बराबर tan inverse V square upon R G. तो इस फार्मूले से हम देख रहे हैं, देखिए हमारी आर फिक्स है, आर फिक्स है, जी फिक्स है। हमने क्या किया कि थीटा नहीं, यहाँ वी आप चेंज करोगे, थीटा फिक्स है। हमने क्या किया, हाईवे बनाया, एक्सप्रेसवे बनाया, सुनिए ध्यान से, और हमने ये माना कि इस एक्सप्रेसवे में इसकी रफ्तार सत्तर रखनी है, सौ रखनी गाड़ी की, तो हमने वी को सौ रख दिया। जब एक्सप्रेसवे ऐसे घूम रहा था तो जिस कर्व में घूम रहा था उसकी रेडियस हमको मालूम थी, वहाँ जी की वैल्यू मालूम थी कि किस इलाके में ये वे एक्सप्रेसवे बन रहा है, तो वहाँ वेलोसिटी हमने यहाँ सौ रख दी और हमने इसको कैलकुलेट कर दिया, और कैलकुलेट करके थीटा आ गया फोर्टी डिग्री, तो हमने रोड को फोर्टी डिग्री घुमा दिया बस। अब जब आप रोड पे चलोगे तो फ्रिक्शनल फोर्स आपके सेंट्रीफ्यूगल को बैलेंस कर रहा था पहले से, अब घुमाने से क्या हुआ कि आपको नॉर्मल रिएक्शन फोर्स एक और मिल गया जो आपको सेंटर तक धक्का मारेगा, यानी बाहर फिसलने से रोकेगा, ठीक है। अब फिर भी अगर फिसल गए थोड़ा सा, तो थोड़ा इस रोड में पीछे इधर खिसकोगे तुम तो आर बढ़ जाएगा ना, आर बढ़ेगा तो सेंट्रीफ्यूगल कम हो जाएगा, तो आप स्लिप नहीं होगे, ठीक है। लेकिन आप कहोगे ना हम तो पाँच सौ की रफ्तार ले जाएंगे, तो मरो जाकर के। यहाँ भी भाई, यहाँ भी तो चांसेस है ना कि एक लिमिट तक मोड़ोगे ना। आपने देखा होगा एक मौत का कुआं, उसमें क्या होता है, बिल्कुल ऐसे सर्कुलर बनाया जाता है, उसका, उसको इतना अधिक घुमा दिया जाता है कि वो गाड़ी वाला बिल्कुल ऐसे झुका रहता है, तो आराम चल लेता है। क्यों? तो जितना झुकाओगे उतना एन साइन थीटा अंदर की तरफ काम करेगा। भाई देखो, थीटा बढ़ाओगे तो साइन की वैल्यू बढ़ेगी घटेगी?
बढ़ेगी, तो एन साइन थीटा बढ़ेगा, यानी आपको सेंटर की तरफ लगने वाला फोर्स ज़्यादा मिलेगा और बाहर की फोर्स को बैलेंस कर लेगा और गाड़ी इतनी तेज़ से आप घुमा सकते हो। बोले तो हम, हम लोग ऐसा करते हैं 700 की रफ्तार से गाड़ी चलाएं, थीटा को बढ़ा दें। अरे थीटा को बढ़ा दोगे गाड़ी गिर नीचे नहीं गिर जाएगी, इतना बढ़ेगा। इसके बढ़ने की तो लिमिट है। इसको ये किधर की ओर लग रहा है, सेंटर तरफ, और फ्रिक्शन किसको बैलेंस कर रहा है, बाहर फिसलने से रोक रहा है। आप इसको इतना बढ़ा दोगे कि 90 डिग्री बढ़ाए दे रहे हो, भाई गाड़ी आप चला रहे हो ऐसे गाड़ी ऐसे टर्न हुई चली जा रही है, तो लुढ़क के नीचे गिर गई आकर के। क्यों? थीटा इतना बढ़ा दिया कि एन साइन थीटा की वैल्यू ज़्यादा हो गई। तो एक लिमिट के बराबर आप नहीं कर सकते हो ना। तो ये समझ में आ गई बात, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ से v निकालो, तो यहाँ से v क्या निकलेगा, v square is equal to R G into tan theta. तो v is equal to under root R G into tan theta. अब देखो रोड बन गई, रोड का थीटा फिक्स हो गया, जी फिक्स हो गया, आर फिक्स हो गया, आपकी स्पीड भी फिक्स कर दी गई कि भाई इस हाईवे पर इस जगह पे आपकी रफ्तार इतनी होनी चाहिए, 70 होनी चाहिए, 80 होनी चाहिए, ठीक है। ज़्यादा करोगे तो फिर दिक्कत होगी। तो ये कंसेप्ट है banked road के लिए, समझ में बात। तो ये तो हमने आपको बता दिया कि नॉर्मल रिएक्शन का मतलब क्या होता है। आप ज़रा इसको कंप्लीटली समझने की कोशिश करिएगा। देखो ध्यान से, आपकी जो कार है वो इस रोड के ऊपर है ना, तो रोड का फ्रिक्शनल फोर्स भी एक्ट करेगा। किधर एक्ट करेगा? अब देखो, नहीं नहीं नहीं, कार रोड पे है, ध्यान रखिए ये रोड पे है, ये रोड है ना, तो कार बाहर की ओर स्लिप करने की टेंडेंसी कर रही है कि अंदर की ओर है, बाहर की ओर। तो फ्रिक्शन किधर काम करेगा, यानी फ्रिक्शन इस रोड के अलांग ये फ्रिक्शन काम करेगा ना, एफ एस, पक्की बात है ना। तो एफ एस अगर ये काम करेगा और इस डायग्राम को पूरा कर दे, ये एंगल कितना होगा, थीटा। तो एफ एस का थीटा से लगा हुआ कंपोनेंट क्या होगा, एफ एस कॉस थीटा। देखो वो तो हमने बता दिया, केवल समझा दिया इसके पहले वाले में कि एन कॉस एन साइन थीटा आपकी हेल्प कर रहा है। अभी टोटल हेल्प कौन कौन कर रहा है, फ्रिक्शन भी हेल्प कर रहा है और एन साइन थीटा भी आपकी हेल्प कर रहा है सर्कुलर पाथ में मूव करने के लिए। अच्छा, दूसरा एफ एस का जो ये वर्टिकल कंपोनेंट होगा वो कितना होगा, एफ एस साइन थीटा, ठीक है। अब कार इक्विलिब्रियम में चल रही है, ठीक है, इन इक्विलिब्रियम, इन इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम पहले केस में आपने ये बताया, हमने केवल पहले केस में ये लिया है कि नॉर्मल रिएक्शन फोर्स की वजह से कार कितनी वेलोसिटी से चल सकती है, ठीक है। अब तो कार को फ्रिक्शन भी प्रोवाइड करेगा ना फोर्स, तो दोनों की वजह से कार को थोड़ा और स्पीड से आप ले जा सकते हैं। तो देखिए जरा, इक्विलिब्रियम में सेंटर की तरफ कितने फोर्स काम कर रहे हैं, हैं तीन कहाँ काम कर रहे हैं, एफ एस कॉस थीटा और एन साइन थीटा तो काम कर रहा है, दो ही काम कर रहे हैं ना, यानी एन साइन थीटा plus F S cos theta, दोनों मिलकर के क्या प्रोवाइड कर रहे हैं आपको, सेंट्रीपिटल फोर्स, यानी कि M V square upon R. Circular path में मूव करने के लिए आपके ऊपर सेंटर की तरफ एक फोर्स काम करता है जो सेंट्रीपिटल फोर्स होता है। तो एक तो आपको ये वाला फोर्स लग रहा है, पहला इक्वेशन। अब देखिए डाउनवर्ड डायरेक्शन में कितने फोर्स एक्ट कर रहे हैं, डाउनवर्ड एम जी और एफ एस साइन थीटा, यानी M G plus F S sine theta, ये किसके इक्वल होगा, एन कॉस थीटा के, एन कॉस थीटा के, ठीक है। तो यहाँ पर आप एफ एस को अकेला कर दीजिएगा, थोड़ा सा कैलकुलेशन चेक करना पड़ेगा कि क्या-क्या आपको लाना है। अल्टीमेटली आपको यहाँ पर वेलोसिटी की वैल्यू निकालनी है, कहीं से भी आप निकालिए। तो ये आ गया आपका M G plus F S sine theta is equal to, तो अगर हम निकालें आपसे एम जी को उधर ले जाइए तो N cos theta minus M G बराबर क्या होगा, एफ एस साइन थीटा। इसको क्वेश्चन नंबर टू डाल दीजिए। इस डायग्राम को रब करना चाहते हैं, ये नोट कर लीजिए, फिर डायग्राम रब कर दें हम। देखिए आपको वेलोसिटी निकालना है, हाँ तो डिवाइड कर दिया जाए तो वी एम एम कट जाएगा ना, तो dividing equation one and two, dividing equation one and two divide कर दो, तो इधर क्या आएगा, भले वो लिख रहे हैं एम एम कट जाएगा ना, तो क्या आएगा V square upon R G is equal to, यहाँ पर क्या टेन कहाँ से आ जाएगा, ये पूरी पूरी वैल्यू डिवाइड हो रही है, ध्यान से समझिएगा, ये डिवाइड हो रहा है आपका N sine theta plus F S cos theta upon N cos theta minus F S. आपको याद होगा हमने कहा था नॉर्मल रिएक्शन फोर्स हमेशा कैंसिल करना होता है। एफ एस की वैल्यू क्या होती है, mu S into R, R यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एन है ना, क्योंकि आर रेडियस थी इसलिए हमने उसको नॉर्मल रिएक्शन को एन मान लिया है। तो ये क्या बन जाएगा, N sine theta plus F S क्या लिखेंगे, mu S into N cos theta upon N cos theta minus mu S into N sine theta. इधर क्या आ रहा है, V square upon R G, चूंकि वी निकालना है तो वी अकेला हो गया। ऊपर नीचे से क्या कॉमन दिख रहा है आपको, एन, ऊपर नोट कर लिया, रब कर देना। देखिए मतलब अभी इसके पहले जो हमने टेन थीटा बताया है ना V square upon R G, वो केवल नॉर्म में फ्रिक्शन की बात वहां नहीं कर रहा था, केवल नॉर्मल रिएक्शन फोर्स आपको उतनी मदद कर रहा है कि आप भाई अभी इसके पहले आपको क्या प्रूफ कराया गया कि टेन थीटा बराबर V square upon R G, ये वेलोसिटी आपने निकाली ना, v बराबर R G into tan theta, यही निकाली ना आपने। ये वो वेलोसिटी है जो नॉर्मल रिएक्शन फोर्स आपको सपोर्ट कर रहा था because of tilting of road, road के टिल्ट करने से, लेकिन आपको फ्रिक्शन भी सपोर्ट कर रहा है ना, तो दोनों के सपोर्ट से कौन सी वेलोसिटी से आप गाड़ी चला सकते हैं उसके बारे में बात हो रही है। ठीक है, आपकी किताब में इतने लिखा हुआ है, मतलब जो आपकी नूतन है उसमें इतने लिखा हुआ है, लेकिन वहाँ फ्रिक्शन की बात नहीं की गई है। करते हैं बात, एन कट जाएगा ना, तो v square upon R G is equal to, अब देखो ध्यान से, हम जानबूझ के पहले तो एन काट दिया हमने, कॉमन लेकर के यहाँ पर कैंसिल कर दिया। अब क्या करेंगे, ऊपर नीचे कॉस थीटा से डिवाइड कर देंगे। क्यों? जब साइन को कॉस से करेंगे तो क्या आएगा, ये tan theta minus plus mu S, ये तो हट गया ना, अपान इसको कॉस से कर रहे हैं तो ये वन हो जाएगा, minus mu S into tan theta. तो ये आपका नोट कर लिया इसको। तो यहाँ से वी स्क्वायर की वैल्यू क्या आएगी, R G in bracket tan theta plus mu S upon one minus mu S into tan theta. तो वी की वैल्यू आ जाएगी under root R G in bracket tan theta plus mu S upon one minus mu S into tan theta. यानी ये वेलोसिटी आपकी आई, इतनी वेलोसिटी आपको कैलकुलेट की जाएगी। अब जब रोड बनाई जाएगी तो आर फिक्स होगा वहाँ का, जी फिक्स होगा वहाँ का, रोड कितना मोड़ी गई थीटा फिक्स होगा वहाँ का, थीटा फिक्स किया जाएगा। मतलब हम पहले वेलोसिटी को कैलकुलेट कर लेंगे, उससे थीटा को फिक्स करेंगे। वहाँ पर म्यू एस फिक्स है तो ये वेलोसिटी के हिसाब से आप थीटा को एडजस्ट कर देंगे तो वेलोसिटी फिक्स हो जाएगी और लिख दिया जाएगा कि भैया इससे ज़्यादा वेलोसिटी चले तो सरकार आपको हालत ख़राब कर देगी, लेकिन करेगी नहीं, अलग की बात है। आपकी जेब में पैसे होने चाहिए ठीक ठाक, ठीक है, नोट कर लीजिए। अब यहाँ एक स्पेशल केस लिख सकते हैं, इसको क्वेश्चन नंबर क्या डाल दोगे, थ्री। यहाँ एक स्पेशल केस लिख सकते हो जो पहले हमने प्रूव कराया था। Special case, case number one है कि अगर जो रोड है ना वो फ्रिक्शनलेस हो, if there is no friction, if there is no friction, तो क्या गाड़ी चल जाएगी? चल जाएगी। यानी वहाँ पर म्यू कितना हो जाएगा वहाँ का, ज़ीरो। तो यहाँ म्यू एस को ज़ीरो कर दो तो वी क्या निकलेगा, वी बराबर निकलेगा under root R G tan theta. यही है, इसके पहले आपने प्रूफ किया था ना, जब आपने नॉर्मल रिएक्शन फोर्स की बात की थी केवल, तो आपने कहा था कि भाई इस वेलोसिटी से गाड़ी को चला सकते हैं। तो यहाँ से टेन थीटा क्या निकला था, V square upon R G.
तो ये वाला केस जो पहले हमने किया था वो ये वाला केस है, ठीक है। या नो फ्रिक्शन कह दीजिए, या टायर वेयर एंड टीयर हैं, गंजे हो गए हैं, खोपड़ी मतलब खोपड़ी नहीं, टायर की जो भी खोपड़ी होती है उसमें मतलब ग्रिपिंग नहीं है, तो इन सभी के केसेस में ऐसा होगा, ठीक है।